देवाज जिले के बागली में मंगलवार को जिला मुख्यले पर आयोजीत हुई जिला योधना बेठक के में भाजपा सांसद महेंदर सिंग सोलंकी और जिला परभारी मंत्री जिदो पटवारी के बीट बहेश हो गई इस दुरान पटवारी द्वारा सोलंकी का अफमान किये जाने को लेकर भाजपाईयों द्वारा बुद्वार के दिन भारती इंदा पारिटी मंदर अध्यक सथिकेंद परताफशनी के नेतरतों में विरोज सोरुप बागली मुख्यले पर गांधी चोप पर भाजपाईयों प्रभारी मंत्री द्वारा चेतरी संसत का बेठक में अफमान किया गया जो निंदनी है इसके विरोध में प्रतिनीदीतों करने वाले निर्वाचित इस्थानी निर्वाचित संसत का इस प्रकार से अपमान किया है यह लोकतंत्रक के प्रतिनीदी का अपमान है यहां पर भारती जन्ता पार्टी और कॉंग्रेस का विसथा नहीं दे जाता है निर्वाचित सदसे 17,000,000 लोगों के द्वारा और इस्थानिय संसत का इस्थाकार से अपमान करना जीतू पटवारी और कॉंग्रेस के नेताओं की मानसिक दिवालियपन को प्रदर्शिक करता है आज प्रदेश संगटन के निर्देश पे भारती जन्ता पार्टी के हम सभी बावडली मंदल के कारी करता हुने जीतू पटवारी का माननिय सांसत देवा साजापूर सांसत महेंदर सिंगी सोलनकी के अपमान को लेकर के हमने उनका पुतला दहन किया है और आज हम वबाजावती जलता पार्टी के कार्य करता सपध में लेते हैं और आप सबको इश्वास भी दिलाते हैं कि यह स्रद्दे केलाज जोशीजी की कर्म भुमी है कि यहाँ का कारे करता आ करता है और बागली मंदल में प्रभारी मंत्री जीतु पटवारी को हम घुसने भी नहीं देंगे और यह हम आपको इस्वास विश्वात पर दे रहे कि यह बाग केलास जोसी जी और सुर्दे नंद कुमार सिंजी चुहान की स्कर्म भूमी बागली में कांग्रेस का कारे करता भी यहां पर लोगस्तंत्र का सम्मान करता है और ऐसे बत्तमीज और दोगले प्रभारी मंत्री को बागली मंदल में हम कभी भी घुसने नहीं देंगे और उसका सारवजनी कुरूप से हम मेदान पर सड़क पर आकर के उसका भैसकार करेंगे हम हमारे वह हमारे देवास साज मंदल में घुसने नहीं देंगे वह हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले